तो भाई लोग बदला लेने का टाइम आगया अस्ट्रेलिया से, क्योंकि हम खेलने जा रहे हैं अस्ट्रेलिया के साथ 5 मैचों की टी-20 सीरीज और उसमें हम अपना बदला ले सकते हैं, बॉट अफसोस की बात यह है कि जो हमारी मैं टीम है, वो अस्ट्रेलिया के खिलाब ट प्लेयर मुकेस कुमार को सामिल किया गया है और युजवेंदर चॉल को भी सामिल नहीं किया है था यह मतलब यह हमारे इंडिया टिम के दो अश्टार बॉलर जो आई पिल में भी बहुत बढ़िया करते हैं और इंडिया करते हैं एक छोटी सी छोटा फाइब सबका खराब होता है सुरिया का भी फर्म खराब था बट वी नोग दाट कि इस दो बैट्समें ऑफ ट्वेंटी तो भाई प्लीज उन्हें चांस देना चाहिए था बट आई होब दैट कि अगले सीरिज के लिए इन दोनों को मौका जरू देगा भी सीचाई एंड वी हब तो सपोर्ट आवर टीम एंड हमें अस्ट्रेलिया से बदला लेना है और इस बार जीत के दिखाना है और भाई यहां पर सोसल मीडियो पर बहुत ही फेक न्यूज फैलाई जा रही है कि जो मैच है फाइनल का वो दुबारा किया जाएगा वेगरा वेगरा तो भाई यह सब नह रेडिफॉर फाइट गेट रेडिफॉर फाइट और अस्ट्रेलिया को एक बार फिर पेल देना है ती-20 सीरीज में पेल देना है औhr हमारी यंग टीम जा रही है टीम वी एक तरफ से कर सकते हैं वैससे आफ हमारी वही टीम एह है क्योंकि हैं और यहींगोरल करेंगे और ल लग कल से मैच स्टाट है 26 कल से सारी ब्रो तेज से मैच स्टाट है और पहला मैच पेशा का पत्नम है तो मैच को इंज्वाइब करिएगा और ट्यूमें इंडिया को फूल सपोर्ट कीजिएगा ऐसा ही नहीं होनी चाहिए कि वर्ड कप को अपने हाथ से जाता देख अभी तक दुखी हो भाई वर्ड कप आते जाते रहेंगे बट एक बात का दुख सबको रहेगा सब इंडियन फैन को भी रहेगा कि हम लोग अपनी चैंपियन को येट वर्ड कप की ट्रोफिय नहीं उठा देख सेगे तो सभी बातों को साइड में रखते हैं और कल से न्यू मैच को करते हैं एंड गेट रेड़ी फोर दा सीरीज ट्रोफी जीत जाएंगे तो ऐसा लगे कि चलो बदला पूरा होगे अपना तो थैंक यू और तो यू अच्छा किजेगा थैंक यू और भाई साथ में यह एक इंफ्रमेशन था कि जो हमारे स्रिया स्रियर है वो टीम को लास् क्यास केप्टेन जोइन करेंगे तो वी होड़ डाट की वी बिन इस सीरीज और तो